Students of class 2, good morning, I am going to continue lesson 8, okay? Start. यहां है while riding a bus, okay? तो bus में हमको किस तरह का रुष का follow करना चाहिए? तो do not disturb the driver. सबसे पहले bus में बैठते हैं, तो driver को disturb नहीं करना चाहिए. Do not put your hand out or lean out of the bus. बस में जब बैठे रहते हैं, तो देखें, यहां बाहर हाथ निकाला हुआ है. तो यह क्या है? गलत है. हमें बस में बैठे समयें, बैठने से क्या करना चाहिए? अपना सीर या हाथ नहीं निकालना चाहिए बाहर. ओके? अब also remember these, इन्हें भी देखें, क्या है यहां है? Always remain seated in a moving bus. बस में जब आप चलते हो, तो अपनी seat पे बैठे रहे हैं. Also remember these, इन्हें भी देखें, wait for it to stop completely. जब बस completely रूप जाती है, तब हमें चर्णा चाहिए या उतरना चाहिए. Do not rush or push when the bus arrives. तो जब बस में हमें धका मुकी नहीं करना चाहिए, किसी को धका नहीं देना चाहिए. और 37 से उसमें बैठे रहना चाहिए अपने seat पे. Wait in the queue to get in or out. जब बस रूप जाती है, तब हमें उस पे क्यू में कतार में चलना चाहिए और कतार में उतरना चाहिए. लाइन से हमें क्यू मेंस होता है कतार, तो इसे हमें लाइन से चड़ना चाहिए या लाइन से उतरना चाहिए. Start. अब check point है, fill in the blanks है, always remain seated while the bus is moving. बस में जब आप बेट चलते हो, तो अपने seat पे बैठे रहना चाहिए. Always walk on the footpath, हमें बार रोड पे जब footpath पे वाक टहलना चाहिए. Cross the road only when the pedestrian sign shows green. जब cross road cross करते हैं, तब green light जब जल रहा हो, तभी हमको road cross करना चाहिए. Wait in the queue to get into the bus. हमें wait करना चाहिए, तब bus जब रूख जाती है, तब कतार में चरना चाहिए या उतरना चाहिए. अब while playing. Playing खेलने समय किस तरह का नियम का पालंग करना चाहिए, तो यहाँ है do not skater twice in a room. हमें अपने रूम में twice को भिखेल के नहीं रखना चाहिए. Do not play with things made of glass. कोई भी सीसे के समान से हमें नहीं खेलना चाहिए. Do not push your friends while playing. हमें अपने फ्रेंड को खेलते समय धक्का नहीं देना चाहिए. While swimming, swimming तैरते समय हमें किस तरह का रोज का पालं करना है? Do not swim alone. Swim with an adult. हमें अकेले श्विम नहीं करना चाहिए. बच्चे को अकेले क्या करना है? अकेले नहीं तैरना चाहिए. कोई बड़े आदमी जब हो, तभी हमें पानी में तैरना चाहिए. Do not play near the edge of the pool. हमें पूल के नजदी नहीं खेलना चाहिए. Use an arm float or a swimming tube if you cannot swim. यदि हमें तैरना नहीं आता हो, तब हमें क्या करना चाहिए? ट्यूब पे बैठके तब तैरना चाहिए पानी में. Okay? While in the school. School में किस तरह का रूल का पालंग करना चाहिए? Do not fight or hit other with things. हमें school में किसी के साथ लडाई जगरा नहीं करना चाहिए. Do not jump on desk. हमें desk पर jump नहीं करना चाहिए. कूदना नहीं चाहिए. Okay? It is also important not to run on the stairs on in the school, corridor or push other on the staircase. और playground. हमें school में, corridor में नहीं दौरना चाहिए, नहीं खेलना चाहिए. सिरी से उतरते हुए. जब हम सिरी से उतरते हैं उपर में. तो हमें किसी को धक्का नहीं देना चाहिए. और playground में भी किसी को धक्का नहीं देना चाहिए. Okay? और अगले क्लास में हम आपको safety rules at home घर में किस तरह का rules का पालन करना चाहिए इससे समझाएंगे तब तक के लिए bye have a nice day